तो अगर आपको 2024 में कोई नई बाइक को परचेज करना है, लेकिन अभी आपको नहीं पता कि मार्केट में कौन कौन से ऑप्शंस अवेलेबल है, कौन सी बाइक आपके लिए बेटर होगी, कौन सी बाइक में आपको ज़्यादा माइलेज मिलेगा, ये सब मैं बताऊंगा इस वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो होने वाली है टॉप टेन बाइक्स के बारे में जो 2023 और 2024 में इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च हुई है। मैं आपको बताऊंगा बाइक के प्राइस के बारे में, फीचर्स के बारे में, बाइक में आपको कितनी पावर मिलेगी और बाइक में कितना माइलेज होगा। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को एंड तक देखना ताकि कोई भी पॉइंट मिस ना हो। एंड इस वीडियो का लाइक है मैं 250 लाइक्स का, आई नो होपफुली आप जल्दी से करवा दोगे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट कर लेते हैं आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहली जो बाइक है हमारी वो है ट्रायम्फ की तरफ से, जो बजाज और ट्रायम्फ के कोलैबोरेशन में लॉन्च हुई थी इंडियन मार्केट में। बाइक का नाम है ट्रायम्फ स्पीड 400 एंड अभी फिलहाल में काफी ज्यादा सेल हो रही है ये बाइक इंडियन मार्केट में। बाइक दोस्तों काफी ज्यादा कंपैटिबल है सिटी राइडिंग के लिए, और क्योंकि बाइक में 400 सीसी का इंजन है तो आप इस बाइक को लॉन्ग रूट्स के लिए भी इजीली यूज कर सकते हो। और बाइक का जो design है वो मॉडर्न रेट्रो बेस्ड है, यानी कि किसी भी एज ग्रुप के बंदे इस बाइक को इजीली चला सकते हैं। इस बाइक का दोस्तों एक्स शोरूम प्राइस है टू लाख थर्टी थ्री थाउजेंड और ये बाइक आपको ऑन रोड पड़ेगी इंश्योरेंस और आरटीओ लगाकर टू लाख सेवेंटी थ्री थाउजेंड के ऑन रोड प्राइस पर। इस बाइक में आपको मिलता है थ्री नाइनटी एट सीसी का लिक्विड कूल्ड डीओएससी इंजन, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है फोर्टी बीएचपी की एट थाउजेंड आरपीएम पर और मैक्सिमम torque प्रोड्यूस करता है thirty seven point five newton metre का सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड आरपीएम पर। और फीचर्स में आपको इसमें डुअल एबीएस मिलता है आप सभी की सेफ्टी के लिए। बाइक में सिक्स स्पीड गियर बॉक्स है और बाइक का कंसोल है एनालॉग प्लस डिजिटल, जिसमें आपको सारे फंक्शन शो हो जाएंगे। बाकी बाइक में सभी पार्ट्स में एलईडी लाइट्स है और बाइक के सस्पेंशन में आपको मिलता है फ्रंट पार्ट में 43 mm का अपसाइड डाउन फोर्क और बाइक के रियर पार्ट में है मोनोशॉक अब्सॉर्बर। और टायर साइज में बाइक के फ्रंट पार्ट का टायर है one ten by seventy M M का और बाइक के रियर पार्ट का टायर है one fifty by sixty M M का। और डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है वन सेवेंटी के जी का, सीट हाइट है सेवन नाइनटी एम एम की, जो बिल्कुल फेवर में रहेगी शॉर्ट राइडर के लिए, उनको बाइक ऑपरेट करने में दिक्कतें नहीं आएंगी। और आपको बाइक में फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है थर्टीन लीटर्स की और ये बाइक आपको थर्टी से थर्टी फाइव के एम पी एल का माइलेज देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो ओवरऑल मैं आपको बताऊं इस बाइक को फिलहाल में ही लॉन्च करा गया है और काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ है बाइक के, प्राइस भी काफ़ी नॉमिनल है सेगमेंट के हिसाब से। और सबसे बड़ी बात जो इस बाइक का सर्विस इंटरवल टाइम है वो भी काफ़ी ज़्यादा है, तो बाइक की मेंटेनेंस में आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। आप इस बाइक को डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। तो अगली बाइक है एप्रिलिया की तरफ से Aprilia R S four five seven. ये बाइक फोर लाख टेन थाउजेंड के एक्शन प्राइस पर लॉन्च हुई है, जो आपको ऑन रोड देखने को मिलेगा इंश्योरेंस और आरटीओ लगाकर फोर लाख सिक्स नाइन थाउजेंड के प्राइस पर। तो बाइक में आपको मिलता है फोर फिफ्टी सेवन सीसी का parallel twin cylinder liquid cool engine, जिसमें आपको मैक्सिमम पावर मिलेगी 48.6 bhp की। और फीचर्स में आपको इसमें मिलेगा dual channel ABS, riding modes होंगे बाइक में, नेविगेशन सपोर्ट आपको मिलेगा एंड 5 इंचेस टीएफटी डिस्प्ले के साथ आपको इसमें क्विक शिफ्टर भी मिलेगा। तो फीचर्स बाइक में काफी ज्यादा है किसी भी सेगमेंट में आने वाली बाइक से, एक्सेप्ट अपाचे आर आर थ्री टेन, हालांकि वो सेगमेंट में नहीं आती है बट स्टिल काफी ज्यादा है। बाकी सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट पार्ट में 41 mm के अपसाइड डाउन फोर्क है, रियर पार्ट में मोनोशॉक अब्सॉर्बर है और टायर साइज में बाइक के फ्रंट पार्ट का टायर है वन टेन बाई सेवेंटी एम का और रियर पार्ट का टायर है वन फिफ्टी बाई सिक्सटी एम का। लाइट्स आपको बाइक के सभी पार्ट्स में एलईडी मिलेगी अप्रिलिया की तरफ से। और जो बाइक का लाइट पैटर्न है वो काफी आई कैचिंग है, जो अप्रिलिया ने अपनी बाकी सुपर बाइक से इंस्पायर करा इस बाइक के लिए। एंड डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है वन सेवेंटी फाइव के जी का। तो अगली जो बाइक आएगी वो आएगी रेट्रो स्टाइल में और बाइक की जो कैटेगरी है वो स्क्रैम्बलर है।
बाइक है दोस्तों हस्कवर्ना की तरफ से Husqvarna Svartpilen 250। I know ये बाइक काफी टाइम से इंडियन मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन अभी इस बाइक का 2024 वर्जन लॉन्च हुआ है, जिसमें जो बाइक का डिजाइन है वो थोड़ा बहुत चेंज हुआ है। बाइक के फ्रंट पार्ट में आपको थोड़े से ज्यादा पार्ट्स मिल रहे हैं। स्पेशली बाइक की हेडलाइट पर काम करा गया है जो अभी थोड़ी सी ज्यादा बल्कि है और थोड़ी ज्यादा ब्राइट है। तो ये जो बाइक है ना, ये स्पेशली उन लोगों के लिए जिनको मॉडर्न रेट्रो स्टाइल बाइक चाहिए, साथ ही साथ उनको बाइक से performance भी चाहिए। तो इस बाइक का एक्चुअल प्राइस है टू लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और ये बाइक आपको ऑन रोड पड़ेगी टू लाख फिफ्टी सिक्स थाउजेंड के प्राइस पर। एंड बाइक में आपको मिलेगा टू फोर्टी नाइन सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है थर्टी बी एच पी की नाइन थाउजेंड आरपीएम पर और मैक्सिमम torque है बाइक में ट्वेंटी फोर न्यूटन मीटर का सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आरपीएम पर। फीचर्स में आपको बाइक में डुअल एबीएस मिलेगा, सिक्स स्पीड गियरबॉक्स है बाइक में, राउंड शेप का फुली डिजिटल कंसोल है बाइक में जिसमें आपको सारे फंक्शन शो हो जाएंगे। और सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट पार्ट में है अपसाइड डाउन फोर्क और बाइक के रियर पार्ट में है मोनोशॉक अब्सॉर्बर। टायर साइज में बाइक के फ्रंट पार्ट का टायर है one ten by seventy M M का और बाइक के रियर पार्ट का टायर है one fifty by sixty M M का, जो सेगमेंट में आने वाली काफी सारी बाइक से वाइड है। लाइट्स बाइक के सभी पार्ट्स में आपको एलईडी मिलने वाली है। और डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है वन सिक्सटी सिक्स केजी का, एट फोर्टी एम एम की बाइक की सीट हाइट है जो बिल्कुल भी फेवर में नहीं रहने वाली है शॉर्ट राइडर के लिए, लेकिन आप इस बाइक की सीट हाइट को एडजस्ट कर सकते हो, उसमें आपको कोई परेशानी नहीं होगी। बाकी बाइक में है 9.5 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी जो थोड़ी सी कम है बाकी सेगमेंट से। और ये बाइक आपको थर्टी के एम का माइलेज दे देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। बाकी आपको स्क्रैम्बलर मॉडल नहीं चाहिए तो इसका एक दूसरा मॉडल भी है जो है कैफे रेसर मॉडल। उस बाइक का नाम है विट प्लेन 250, लेकिन अभी उस बाइक का जो 2024 वर्जन है ना वो इंडियन मार्केट में लॉन्च नहीं हुआ है, तो आप उसके लॉन्च होने का वेट कर सकते हो। तो अगली बाइक है नेकेड स्टाइल में आने वाली टेक मशीन। ये बाइक है टीवीएस की तरफ से TVS Apache R T R three ten, जिसके एक्चुअल प्राइस स्टार्ट होते हैं टू लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड से और इस बाइक के टॉप मॉडल का एक्चुअल प्राइस है two lakh sixty four thousand. On road आपको ये bike two lakh seventy five thousand से two lakh ninety eight thousand के प्राइस पर अवेलेबल हो जाएगी। पूरे एंटायर सेगमेंट में सिर्फ यही एक बाइक है जिसमें आपको स्मार्ट हेलमेट कनेक्टिविटी मिलती है और आप इस बाइक से अपने गोप्रो को भी कंट्रोल कर सकते हो, जो काफी अच्छा फीचर है मोटो व्लॉगर्स के लिए। साथ ही साथ आपको इसमें switchable ABS, riding modes, navigation support जैसे फीचर्स मिलते हैं। और बाइक में टीएफटी डिस्प्ले है जिसमें आपको सारे फंक्शन शो हो जाएंगे। और एक और फीचर आपको ये बाइक प्रोवाइड करती है जो आपको सिर्फ महंगी बाइकों में देखने को मिलता है। इस बाइक के सीट को आप ठंडा और गर्म भी कर सकते हो, जो अगेन काफी हेल्पफुल फीचर है गर्मी और सर्दी के लिए। अलॉन्ग विद बाइक में है three twelve point one two CC का single cylinder liquid cool engine, जिसमें आपको 35.6 ब्रेक horsepower मिलती है 9700 आरपीएम पर और मैक्सिमम torque है बाइक में 28.7 न्यूटन मीटर का 6650 आरपीएम पर। सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट पार्ट में है 41 mm के अपसाइड डाउन फोर्क, रियर पार्ट में मोनोशॉक अब्सॉर्बर है। बाइक के टायर साइज में फ्रंट पार्ट का टायर है वन टेन बाई सेवेंटी एम का और रियर पार्ट का टायर है वन फिफ्टी बाई सिक्सटी एम का। लाइट्स आपको बाइक के सभी पार्ट्स में एलईडी मिलेगी टीवीएस की तरफ से। और डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है 169 केजी का। लोडिंग कैपेसिटी है बाइक की 130 केजी की, 180 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है और इस बाइक की सीट हाइट है 800 mm की, जो थोड़ी बहुत दिक्कत देगी शॉर्ट राइडर को बाइक को ऑपरेट करने में। और आपको बाइक में फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है 11 लीटर्स की।
और ये बाइक आपको 30 से 35 के का माइलेज देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो 2024 के लिए अगर आप एक मिड कैपेसिटी की फुल्ली कंफर्टेबल बाइक को लेने का प्लान कर रहे हो तो आप TVS Apache R T R three ten को कंसिडर कर सकते हो। बाइक का design काफ़ी अच्छा है, बाइक में आपको features काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं, जो अभी तक आपको कोई भी बाइक प्रोवाइड नहीं करेगी। तो अगली बाइक है होंडा की तरफ़ से 2024 होंडा CB 300R। तो ये जो बाइक है, ये काफ़ी टाइम पहले लॉन्च हो चुकी है इंडियन मार्केट में, लेकिन फ़िलहाल में इसके एक अपडेटेड वर्जन को लॉन्च करा गया है इंडियन मार्केट में, जिसमें बाइक में काफ़ी प्राइस ड्रॉप आया है और थोड़े बहुत माइनर से चेंजेस भी आए हैं बाइक में, उसके बारे में भी हम आगे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बाइक का प्राइस मैं आपको बताऊँ तो ये बाइक आपको टू लाख फोर्टी थाउज़ेंड के एक्शन प्राइस पर अवेलेबल हो जाएगी और इस बाइक का ऑन रोड प्राइस है टू लाख सेवेंटी टू थाउज़ेंड, जो इस बाइक के Design और performance वगैरह के हिसाब से काफ़ी नॉमिनल है। एक परफेक्ट प्राइस रेंज में आपको ये बाइक मिल रही है इंडियन मार्केट में। तो स्पेसिफिकेशंस में बाइक में है two eighty six CC liquid cooled engine, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है thirty one point one three BHP की नाइन थाउज़ेंड आरपीएम पर और मैक्सिमम torque प्रोड्यूस करता है 27.5 न्यूटन मीटर का 7500 आरपीएम पर। तो features में बाइक में सिक्स स्पीड गियरबॉक्स है, डुअल चैनल एबीएस है और एक new LCD multi functional meter आपको मिलेगा बाइक में, जिसमें काफी सारे फंक्शन आपको शो हो जाएंगे बाइक से रिलेटेड। सस्पेंशन में बाइक में फ्रंट पार्ट में अपसाइड डाउन फोर्क है, रियर पार्ट में seven step adjustable monoshock absorber है। बाइक के टायर साइज में फ्रंट पार्ट का टायर है one ten by seventy M M का और रियर पार्ट का टायर है one fifty by sixty M M का। लाइट्स आपको बाइक के सभी पार्ट्स में एलईडी मिलेगी और डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है वन फोर्टी सिक्स केजी का। बाइक काफी ज्यादा लाइट वेट है किसी भी सेगमेंट में आने वाली बाइक से। इवन 150 सीसी कैटेगरी में आने वाली बाइक भी इससे ज्यादा हैवी होती है। तो जो मजा आने वाला है ना इस बाइक को ट्रैफिक में चलाने का, वो काफी ज्यादा होगा। बाकी बाइक की सीट हाइट है 800 mm की, जो थोड़ी बहुत दिक्कत देगी शॉर्ट राइडर को बाइक को ऑपरेट करने में। और बाइक में फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 9.7 लीटर्स की, जो एक्चुअली में काफी ज्यादा कम है। और ये बाइक आपको माइलेज देगी 25 से 30 केएमपीएल का सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो अगर आपको होंडा के इंजन की रिफाइनमेंट चाहिए और 300 सीसी कैटेगरी में आने वाली एक एंट्री लेवल बाइक चाहिए तो आप इस बाइक को कंसिडर कर सकते हो। तो अगली जो बाइक है वो है वन टू फाइव सीसी कैटेगरी में और ये बाइक आएगी हीरो की तरफ से, Hero Xtreme one two five R. Bike का Design काफी औसम है, आप सभी ने देख लिया है। मतलब ये जो बाइक है ना, ये आपको कंप्लीट प्रीमियम स्पोर्टी लुक दे रही है, जो आपको महंगी बाइकों में देखने को मिलता है। बाइक के प्राइसेस स्टार्ट होते हैं नाइन्टी फाइव थाउजेंड से और जो इस बाइक का एबीएस वर्जन है आपको इसमें सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा, उसका एक्चुअल प्राइस है नाइन्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये बाइक आप डायरेक्टली कॉम्पीट करने वाली है TVS Raider one two five से और साथ ही साथ Honda S P one two five और Bajaj Pulsar N S one two five से। तो ओवरऑल मैं आपको बताऊं तो बाइक का Design काफी अच्छा है, प्राइसिंग काफी अच्छी रखी है हीरो मोटोकॉर्प इंडिया ने। लेकिन क्या ये बाइक इंडियन टू व्हीलर मार्केट में बाकी सेगमेंट के सामने अपनी जगह बना पाएगी या नहीं, ये आप मुझे नीचे कमेंट करके बताना। तो ये जो बाइक है ये अवेलेबल है तीन कलर ऑप्शन के साथ। पहले जो दो कलर ऑप्शन है रेड और ब्लू, वो आपको आईबीएस में मिलेगा और तीसरा जो कलर है स्टालियन ब्लैक, वो आपको इसके एबीएस वाले वर्जन में मिलेगा। तो बाइक में है वन टू फाइव सीसी का स्प्रिंट टीबीटी इंजन, जो हीरो मोटोकॉर्प इंडिया ने अनाउंस करा है फिलहाल में। ये जो इंजन है ये बाइक को इनिशियल में काफी अच्छी पावर देगा। बाकी बाइक में है 11.55 bhp की पावर 8250 आरपीएम पर। बाकी Design में बाइक थोड़ी सी मस्कुलर टाइप की है। बाइक के सभी पार्ट्स में आपको एलईडी लाइट्स मिल रही है और बाइक में डायमंड फ्रेम का यूज करा गया है, जिससे बाइक थोड़ी सी लाइट वेट रहेगी। और सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट पार्ट में है 37 mm के टेलीस्कोपिक फोक, जो 125 सीसी कैटेगरी में अभी तक किसी बाइक में नहीं है 37 mm के। बाकी बाइक के रियर पार्ट में है शोवा के मोनोशॉक अब्सॉर्बर जो सेवन स्टेप एडजस्टेबल है। और जो बाइक की फ्रंट डिस्क ब्रेक है, वो भी सेगमेंट में आने वाली किसी भी बाइक से ज़्यादा बड़ी है। आपको इसके फ्रंट पार्ट में 276 mm की डिस्क ब्रेक मिलेगी। और ये जो बाइक है, इसको कंपनी ने क्लेम करा है कि ये बाइक आपको 66 के का माइलेज देगी सिटी राइडिंग में। तो अगली एक और बाइक है हीरो की तरफ़ से जो फ़िलहाल में लॉन्च हुई है, हीरो मैवरिक 440 बाइक का जो ओवरऑल Design है, वो काफ़ी नया है। और हीरो ने बाइक के फ्रंट पार्ट में अपनी सिग्नेचर हेडलाइट को इंस्टॉल करा है। बाकी जो बाइक के टैंक स्टाउट्स वगैरह है, वो काफ़ी वाइड है। और जो बाइक है ना, वो फ्रंट पार्ट से काफ़ी मस्कुलर लग रही है। तो बाइक में है 440 सीसी का single cylinder oil cool engine जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस कर रहा है 27 bhp की और मैक्सिमम torque है बाइक में 36 न्यूटन मीटर का। और हीरो मोटोकॉर्प इंडिया से क्लेम कर रही है कि ये बाइक 90 परसेंट ऑफ़ torque अपना 2000 आरपीएम पर ही यूज़ कर लेगी। मतलब जो आपको इनिशियल है वो काफ़ी ज़्यादा बेटर मिलने वाली है इस बाइक में। तो आपको एक स्पोर्टी सा फील आने वाला है इस बाइक को चलाने में। नॉर्मली क्या होता है ना, जो इस कैटेगरी की बाइक होती है वो धीरे धीरे आगे बढ़ती है, उसमें आपको कंफर्ट थोड़ा सा ज़्यादा मिलता है। लेकिन हीरो मोटोकॉर्प इंडिया ने इस बाइक में कंफर्ट और performance दोनों ही ऐड करे हैं, ताकि ऑल एज ग्रुप को चलाने में इस बाइक को थोड़ा अच्छा सा फील आए। बाकी बाइक में है नेगेटिव स्क्रीन डिस्प्ले वाला एलसीडी कंसोल जिसमें आपको सारे फ़ंक्शन शो हो जाएँगे। और हीरो कनेक्ट की वजह से आपको इसमें 35 मोर फीचर्स मिलते हैं, जो आपकी सेफ्टी और कंफर्ट के लिए होंगे। और सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट पार्ट में है 43 mm के टेलीस्कोपिक फोक बाइक के रियर पार्ट में डुअल शॉक अब्सॉर्बर है। और बाइक के सभी पार्ट्स में हीरो मोटोकॉर्प इंडिया ने एलईडी लाइट का यूज़ करा है। और बाइक का जो एग्जॉस्ट नोट है वो काफ़ी ज़्यादा बेसी है, काफ़ी नया साउंड है बाइक का। बाकी और फीचर्स में बाइक में डुअल एबीएस है नेविगेशन है एंड आपको सिक्स स्पीड गियरबॉक्स मिल रहे हैं। तो फाइनली बात करते हैं इस बाइक के मॉडल्स के बारे में। ये बाइक तीन मॉडल में लॉन्च हुई है, यानी कि तीन वेरिएंट है इस बाइक के, एक बेस मॉडल एक मिड मॉडल एक टॉप मॉडल बेस मॉडल में जो कलर आएगा वो आएगा एक्टिव व्हाइट और जो मिड मॉडल है इसमें आपको डुअल टोन कलर मिल रहा है और साथ में अलॉय व्हील्स है बाइक में। तो बाइक के कलर रहेंगे इस मॉडल में रेड और ब्लू और जो बाइक का टॉप मॉडल है जिसमें आपको कनेक्टेड फीचर्स मिलेंगे और इसमें आपको डायमंड कट अलॉयज भी मिलने वाले हैं। इस मॉडल में भी दो कलर है, लेकिन दोनों ही ब्लैक के शेड्स है। और इस बाइक का जो डिलीवरी टाइम है वो अप्रैल के मंथ का रखा गया है। तो अगली जो बाइक है ना वो है एडीवी कैटेगरी में। बाइक का नाम है हिमालयन 450 एंड लिटरली ये बाइक केपेबल है किसी भी ऑफ़ रोडिंग टेरेन के लिए। तो बाइक के एक्चुअल प्राइस स्टार्ट होते हैं टू लाख सिक्सटी नाइन थाउज़ेंड से टू लाख एटी फोर थाउज़ेंड के प्राइस से और ऑन रोड आपको ये बाइक पड़ेगी थ्री लाख थर्टीन थाउज़ेंड से थ्री लाख ट्वेंटी नाइन थाउज़ेंड के प्राइस पर। तो बाइक में है फोर फिफ्टी टू सीसी का liquid cooled single cylinder engine जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है फोर्टी पॉइंट ज़ीरो टू बीएचपी की एट थाउज़ेंड आरपीएम पर और मैक्सिमम torque प्रोड्यूस करता है फोर्टी न्यूटन मीटर का फाइव थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड आरपीएम पर। फीचर्स में बाइक में डुअल चैनल स्विचेबल एबीएस है। मोबाइल फ़ोन कनेक्टिविटी आपको मिलेगी बाइक में। राइडिंग मोड्स है नेविगेशन है एंड राउंड शेप का टीएफटी डिस्प्ले है बाइक में। और सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट पार्ट में है अपसाइड डाउन फोक बाइक के रियर पार्ट में है मोनोशॉक अब्सॉर्बर और बाइक के सभी पार्ट्स में एलईडी लाइट का यूज़ किया गया है। और डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है वन नाइनटी का। बाइक की लोड कैरिंग कैपेसिटी है वन नाइनटी की। 230 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है और इस बाइक की सीट हाइट है 825 mm की, जो थोड़ी बहुत दिक्कत देगी शॉर्ट राइडर को बाइक को ऑपरेट करने में। 17 लीटर की बाइक में फ्यूल टैंक कैपेसिटी है और ये बाइक आपको 25 से 30 के का माइलेज देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। बाकी माइलेज में फ्लक्चुएशन आती रहेगी क्योंकि इस बाइक को कोई भी एज सिटी राइडिंग नहीं लेने वाला है। जो भी इस बाइक को लेगा वो ऑफ़ रोडिंग पर्पज के लिए लेगा। तो ऐसी बाइक में आपको माइलेज को कंसिडर नहीं करना चाहिए। तो 2024 के लिए आपकी लद्दाख की ट्रिप के लिए एक प्रॉपर ऑफ़ रोडिंग फील लेने के लिए आप इस बाइक को कंसिडर कर सकते हो। तो अगली बाइक है दोस्तों होंडा की तरफ़ से जो फ़िलहाल में लॉन्च हुई है होंडा एस पी पहले ये बाइक सिर्फ वन टू फाइव सीसी में आती थी, लेकिन अब इसका 160 वेरिएंट भी लॉन्च करा है, जिसका सिंगल डिस्क का एक्स प्राइस है वन लाख एटीन थाउजेंड, जो ऑन रोड आपको पड़ेगी वन लाख थर्टी एट थाउजेंड के प्राइस पर। और इस बाइक के डुअल डिस्क का एक्स प्राइस है वन लाख ट्वेंटी टू थाउजेंड, जो आपको ऑन रोड पड़ेगी वन लाख फोर्टी टू थाउजेंड के प्राइस पर। तो बाइक में आपको मिलता है one sixty two point seven one CC का सिंगल सिलेंडर इंजन, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है thirteen point four six B H P की सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आरपीएम पर, और मैक्सिमम torque प्रोड्यूस करता है fourteen point five eight newton metre का फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड आरपीएम पर। तो अगर हम इस बाइक को सेगमेंट के अकॉर्डिंग कंपेयर करें तो इसमें पावर कम है, लेकिन होंडा ने इसको as a commuter bike launch करा है डेली पर्पस के लिए, जिसमें आपको माइलेज थोड़ा सा ज्यादा मिले कंपैरिजन में बाकी सेगमेंट में आने वाली बाइक से। तो यही रीजन है इसमें पावर थोड़ी सी कम रखी है, बाइक के डिजाइन को बिल्कुल नॉर्मल रखा है। बाकी आपको इसमें सिंगल चैनल एबीएस मिलता है फीचर में। बाइक में फाइव स्पीड गियरबॉक्स है और कंसोल है बाइक का फुल्ली डिजिटल, जिसमें आपको सारे फंक्शन शो हो जाएंगे। और सस्पेंशन में फ्रंट पार्ट में है टेलीस्कोपिक फोर्क, रियर पार्ट में मोनोशॉक अब्सॉर्बर है। बाइक के टायर साइज में फ्रंट पार्ट का टायर है एटी बाई हंड्रेड एम एम का और रियर पार्ट का टायर है वन थर्टी बाई सेवेंटी एम एम का। लाइट्स आपको बाइक के सभी पार्ट्स में एलईडी मिलेगी होंडा की तरफ से। और डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है वन फोर्टी वन केजी का, वन सेवेंटी सेवन एम एम की आपको इसमें ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगी। और इस बाइक की सीट हाइट है सेवन सेवेंटी एम एम की, जो बिल्कुल फेयर में रहेगी शॉर्ट राइडर के लिए, उनको बाइक को ऑपरेट करने में दिक्कतें नहीं आएंगी। और आपको बाइक में मिलती है ट्वेल्व लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी और ये बाइक आपको 40 से 45 के एम पी एल का माइलेज देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो अगर आप प्लान कर रहे हो डेली यूज के लिए कम्यूटर बाइक को परचेज करने का, जिसमें पावर भी अच्छी हो, इंजन भी बाइक का थोड़ा रिलायबल हो, तो आप होंडा एस पी वन सिक्सटी को कंसिडर कर सकते हो। तो अगली बाइक है बजाज की तरफ से आने वाली बजाज पल्सर पी वन फिफ्टी। ये बाइक फिलहाल में ही लॉन्च हुई है इंडियन मार्केट में और बजाज ने इस बाइक का जो प्राइस रखा है ना वो काफी नॉमिनल रखा है। वन फिफ्टी सीसी सेगमेंट में आने वाली काफी अफोर्डेबल बाइक है ये, जिसमें आपको एक नेकेड स्पोर्ट्स वाला डिजाइन मिल रहा है। तो जो इस बाइक का प्राइस है वो एक्स शोरूम है वन लाख सेवनटीन थाउजेंड और ये बाइक आपको ऑन रोड पड़ेगी वन लाख थर्टी सिक्स थाउजेंड के प्राइस पर। और बाइक में आपको मिलेगा one forty nine point six eight CC का इंजन, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है फोर्टीन पॉइंट फाइव बी एच पी की एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड आरपीएम पर और मैक्सिमम torque प्रोड्यूस करता है थर्टीन पॉइंट फाइव न्यूटन मीटर का सिक्स थाउजेंड आरपीएम पर। फीचर्स में आपको बाइक में सिंगल एबीएस मिलेगा आप सभी की सेफ्टी के लिए। बाइक में गियर पोजीशन इंडिकेटर है, बाइक में फाइव स्पीड गियरबॉक्स होंगे और बाइक का कंसोल होगा फुली डिजिटल, जिसमें आपको सारे फंक्शन शो हो जाएंगे। बाकी सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट में थर्टी वन एम एम के टेलीस्कोपिक फोर्क है, रियर पार्ट में मोनोशॉक अब्सॉर्बर है। टायर साइज में फ्रंट पार्ट का टायर है नाइन्टी बाई नाइन्टी एम एम का और रियर पार्ट का टायर है वन ट्वेंटी बाई एटी एम एम का। एंड आपको बाइक में फ्रंट पार्ट में एलईडी प्रोजेक्टर लैंप मिलेंगे। बाइक के रियर पार्ट में एलईडी टेल लाइट है, लेकिन साइड इंडिकेटर में इसमें हेलोजन बल्ब का यूज किया गया है। और बाइक के डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है वन फोर्टी फाइव केजी का, सेवन नाइन्टी एम एम की सीट हाइट है, जो बिल्कुल फेवर में रहेगी शॉर्ट राइडर के लिए, उनको बाइक को ऑपरेट करने में दिक्कतें नहीं आएंगी। और आपको बाइक में 14 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी और ये बाइक आपको 40 से 45 के एम पी एल का माइलेज देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है और आपको इस कम बजट में एक अच्छे डिजाइन वाली बाइक चाहिए जिसमें एक रिलायबल इंजन और परफॉर्मेंस भी आपको मिल जाए बाइक में, तो आप बजाज पल्सर एन वन फिफ्टी को कंसिडर कर सकते हो। तो ये थी आज की video Indian two wheeler market में लॉन्च हुई टॉप टेन बाइक्स के बारे में। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और मुझे नीचे कमेंट करके बताना मत भूलना कि इन सारी बाइक में से आप आने वाले टाइम में कौन सी बाइक को परचेज करने वाले हो। बाकी अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो यार सब्सक्राइब जरूर कर लो आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो बस यार दोस्तों आज के लिए इतना ही, बाकी कल दोबारा से मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ में।